अगर आप हिंदी भाषी हैं या हिंदी बोलते हैं और आपके बच्चे इंग्लिश मीडियम स्कूल में पढ़ते हैं तो आपके बच्चों को और आपको स्टडी में क्या प्रॉब्लम आती है वो आज मैं आपके साथ डिस्कस करने वाली हूँ। और उसके साथ साथ मैं आपको थ्री टिप्स ऐसे देने वाली हूँ जो आपको हेल्प करेगी आपके बच्चों के स्टडीज़ के लिए। I am Richa Mehta, primary education specialist, specially six years से लेकर के इलेवन ईयर्स तक के स्टूडेंट्स को मैं पढ़ाती हूँ और अपने कई सालों के एक्सपीरियंस में मैंने ये चीज़ ऑब्ज़र्व की है कि पेरेंट और उनके साथ साथ में बच्चों को इस ईयर में स्टडीज़ में क्या क्या तकलीफ़ होती है, क्या क्या प्रॉब्लम्स होती हैं, खास करके अगर पेरेंट्स हिंदी भाषी हैं और बच्चा इंग्लिश मीडियम स्कूल में पढ़ रहा है तो किस तरह की प्रॉब्लम्स आती हैं वो आज मैं आपके साथ में डिस्कस करने वाली हूँ। तो आ, सबसे पहले प्रॉब्लम जो आती है बच्चों को वो है बच्चों को रीडिंग में डिफ़िकल्टी होती है। सबसे बड़ी प्रॉब्लम होती है कि बच्चे रीडिंग प्रॉपरली नहीं कर पाते हैं। उसका सबसे बड़ा रीज़न क्या होता है, कई बार पेरेंट्स क्या सोचते हैं कि आ, मेरा बच्चा आ, सही नहीं है, अच्छा नहीं है, अच्छा नहीं पढ़ता है, वो बेवकूफ़ है, कई तरह की चीज़ें हम अपने बच्चों के बारे में सोच लेते हैं, बट ऐसा नहीं होता है। इंग्लिश लैंग्वेज ऐसी लैंग्वेज है जो दुनिया की मोस्ट डिफ़िकल्ट लैंग्वेज में से एक है और अगर आप बोले कि वो सबसे डिफ़िकल्ट लैंग्वेज है तो उसका स्ट्रक्चर ही सबसे ज़्यादा डिफ़िकल्ट है। ठीक है, जैसे कि अगर आप देखें कि L I V E live होता है और L I V E live भी होता है, तो बच्चों की इसमें कोई गलती नहीं है। बच्चों को हमें सही गाइडेंस देना होता है, सही तरीके से पढ़ाना होता है, तभी वो सही तरीके से इंग्लिश लैंग्वेज को अडॉप्ट करके वो डिफरेंट डिफरेंट सब्जेक्ट सब्जेक्ट्स जो है वो इंग्लिश लैंग्वेज में पढ़ सकते हैं। दूसरी प्रॉब्लम क्या आती है, जैसा कि मैंने आपको बताया कि उनकी बेसिक्स क्लियर नहीं होते। जैसे कि बेसिक्स का मतलब क्या होता है कि उनको प्रॉपर रीडिंग नहीं आ रही है, उनको स्पेलिंग लर्न नहीं हो पा रही है, और उनको सही तरीके से राइटिंग नहीं आती है, राइटिंग स्किल उनकी क्लियर नहीं है। तो ये सारे जो डिफ़िकल्टीज़ होती है, इस कारण से क्या होता है कि बच्चे स्टडीज़ के साथ में कोप अप नहीं कर पाते हैं, मतलब कि वो सिलेबस के साथ साथ में नहीं चल पाते हैं क्योंकि उनका बेसिक्स ही क्लियर नहीं होता है। और ये चीज़ हम समझ नहीं पाते हैं एज अ पेरेंट कई बार, क्योंकि पेरेंट भी टीचिंग लाइन में नहीं है, इस कारण से वो समझ नहीं पाते हैं कि बच्चों को एग्जैक्टली प्रॉब्लम कहाँ पर आ रही है। और हम डिफरेंट डिफरेंट ट्यूशन्स में भेजते हैं, अलग अलग तरीके के वेज अपनाते हैं, बट उनको पता ही नहीं चल पाता है कि भाई प्रॉब्लम हो कहाँ रही है बच्चों को। तो नॉर्मली बच्चों को प्रॉब्लम बेसिक्स में होती है। और उसके बाद क्या होता है कि बच्चों को प्रॉपर गाइडेंस नहीं मिलता है, लाइक किस तरह से स्टेप बाय स्टेप आगे बढ़ना है, क्योंकि स्कूल का एक पर्टिकुलर सिलेबस होता है। अब हम अगर पूरी तरह से स्कूल पे डिपेंडेंट हैं तो स्कूल का एक पर्टिकुलर सिलेबस होता है और वो टाइम टू टाइम कंप्लीट होता जाता है। उस सिलेबस के साथ हमें अपने बच्चों को आगे बढ़ाते जाना पड़ता है। बट स्कूल का सिलेबस स्कूल का सिलेबस है, हमारे बच्चों का सिलेबस नहीं है वो।
हमारे बच्चों को हमें वो पढ़ाना है जो उन्हें नहीं आता है, ताकि वो स्टडी के साथ में कोप अप कर सके। ठीक है, ऐसा नहीं है कि हमें वो चीज़ पढ़ानी है जो स्कूल में चल रही है। इस कारण से क्या होता है कि बच्चे को क्वेश्चन आंसर्स लर्न करवा रहे हैं, बच्चों को क्वेश्चन आंसर लर्न ही नहीं हो रहा है, लर्न ही नहीं हो रहा है। क्यों नहीं लर्न होता है? उसका सबसे बड़ा रीज़न ये होता है कि बच्चों के बेसिक्स क्लियर नहीं है। ठीक है, तो बेसिक्स को क्लियर करने के लिए सबसे पहले ज़रूरी है कि हमें उनको इंग्लिश की जो बेसिक नॉलेज है वो सही तरीके से देनी है। तो इंग्लिश की बेसिक नॉलेज सही तरीके से किस तरह से दी जाए, उसके लिए मैंने एक इंग्लिश की गाइड प्रिपेयर की है। डाउनलोडेबल गाइड है ये, फ्री पीडीएफ है ये, जो आपको, जिसकी लिंक आपको या तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगी या कमेंट बॉक्स में मिल जाएगी या फिर ऊपर कहीं भी आपको उसकी लिंक मिल जाएगी। फ्री में आप बुक डाउनलोड कीजिए और उससे आपको बहुत ही हेल्प मिलेगी अपने बच्चों को इंग्लिश सिखाने के लिए और उनके बेसिक्स को क्लियर करने के लिए। So thank you for watching this video.